अग्ले फ्रेंट्स जैसे कि लास्ट लेक्ट्टर में हम लोह उने frank किया था कि यह वर्किंग आफ ए कंप्यूटर सिस्टम के एक लास्ट लेक्चर में इसकिया कि उसमें सबसे पहले क्या होता है एक input unit होती है, जिसमें हम data input करते हैं, वो data को किसको बेशता है, processing unit को, processing, ठीक है, और processing unit के बाद processing unit process करके या जो भी हमें data पे जो भी operation करना है, वो करके जो result है, वो output unit को देता है, यह चीज हम लोगों ने last lecture में पढ़ा था, अब आज हम लोग इसको discuss करेंगे, कि input unit क्या होती ह है, और इनका क्या काम होता है, तो देखिए, input unit या input devices, input devices का काम यह होता है, just to input the data, input the data to a computer, to a computer system, या आप कह सकते हैं, कि to send the data, और इसको आप easy language में समझ सकते हैं, कि to send the data, ठीक है, to processing unit, to send the data to processing unit, यह काम होता है, basically input devices का, तो देखिए, input devices कही तरह की होती है, कही से तो आप काफी familiar भी है, जैसे, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, कि, जो सबसे very well known device है, वो है, आपका पहला क्या है, keyboard, keyboard, keyboard आप सब लोगों ने देखा होगा, keyboard, generally, most widely used input device है, इसके थुरू हम data बगरा, जो है, input करते हैं, computer को, तो, लेगिन, keyboard में क्या है, keyboard भी दो तरखे होते हैं, यह आप ध्यान रखिएगा, एक होता है, serial, keyboard, ऐसे आप लिखलो, और एक होता है, parallel keyboard, ठीक है, serial keyboard क्या होता है, कि which sends the data bit by bit in a serial fashion, इसका मतलब क्या हुआ, there is only one line that carries data from keyboard to the computer, मतलब, serial keyboard, वो keyboard हुआ, जो, जैसे आप जानते हैं, computer के वल, one, zero की form समझता है, ठीक है, अभी इसको आगे भी डिसकस करेंगे, तो जैसे मान लिजी आपने keyboard से one, zero, one, one, zero, enter किया, तो वो एक-एक करके, पहले one को भेजेगा processing unit में, फिर इस one को भेजेगा, फिर इस one को भेजेगा, फिर इसको, फिर इसको, तो यह होता है, serial keyboard, पैरलल कीबोर्ड क्या होता है, कि which sends all the bits of the data simultaneously, पैरलल कीबोर्ड अगर आप यूज़ कर रहे हैं, और मान लिजी आपने one, zero, one, one, zero, enter किया, तो वो एक साथ, at a time, यह सारा data processing unit को भेज देगा, तो यह difference होता है, serial keyboard में और पैरलल कीबोर्ड में, ठीक है, अच्छा, अब इसके बाद क्या है, कि advantage, अब keyboard के advantage क्या है, और disadvantage क्या है, यह ध्यान दखिए, यह सब चीज़े जब आपको concept clear रहेगा, तो आपको questions करने में, ज सबसे बड़ा advantage तो यह है, कि जब आप keyboard से key type करते हैं, तो reliability, reliability, क्योंकि आप enter कर रहा है data को, तो reliability of inputting data, text or number, चाहे आप text type कर रहा है, ABCD, और चाहे आप number type कर रहा है, 0, 1, 2 से लेकर, और 0, 0 से लेकर ना enter, तो reliable रहता है keyboard से enter करना, second क्या है, कि keyboard जो है, available है, आज की date में, availability in various format, various format, मतलब आपको अलग-अलग format में भी data enter करना है, हिंदी में, इंगलिश में, पंजाबी में, गुजराती में, foreign languages में, तो आपके पास अलग-अलग formats में keyboard available है, तो पहली चीज तो यह हो गई, दूसरी चीज क्या है, disadvantage की हम लोग बात करें, तो disadvantage क्या है, disadvantage कीबोर्ड का यह है, पहला तो यह है, इससे अगर आपको pictures है, graphics है, और भी सारी diagram है, voice है, video है, यह सारी चीज़ें आप keyboard से input नहीं कर सकते, picture हो गया, graphics हो गया, voice है, video है, diagram है, यह सारी कीज़ें, आप keyboard से input नहीं कर सकते, तो एक तो यह हो गया, दूसरा क्या है, कि इसकी जो working है, वो slow होती है, obvious ही बात है, वही कीबोर्ड से आप जितनी तेजी से आप type कर पाएंगे, या human body, कोई भी human है, वो जितनी तेजी से data enter कर पाएगा, वही तो speed रहेगी, और computer की processing की जो speed होती है, उससे लाखों गुने ज useful for enlarging और changing sizes of windows on screen, इस screen पे जो window की size आती है, मान लिजे आपका ये monitor है, ठीक है, अब screen size मान लिजे इतनी है, suppose कीजे, ठीक, तो इस size को आप बढ़ा या घटा नहीं सकते हैं, keyword से, ठीक, और last क्या है, very slow while moving windows और other object, अगर moving window है, moving window मतलब जैसे मान लिजे आप, किसी moving object की आपको photo input कर रही है, video बनाना है, उसमें keyboard जो है, बहुत slow है, ठीक है, तो ये साथ, तो फिर, इसका solution क्या है, इसका solution next, जो पहले device हमारी क्या हो गई, keyboard हो गई, next हमारा आ गया mouse, पहला हम लोग discuss कर चुके, keyboard, ठीक, अब second हम लोग बात करने जा रहे हैं, mouse की, तो mouse क्या होता है, mouse को हम बोलते है graphical user interface, मतलब mouse किस principle पर काम करता है, mouse काम करता है, जी, यू, आई, इसको बोलते है, graphical user interface, ठीक है, तो mouse क्या होता है, कि mouse जो है, GUI, graphical user interface, मतलब, a mouse also includes one or more buttons, ठीक है, to allow users to interact with GUI, आप देखते हैं, mouse में आपने देखा होगा है, जैसे माली, suppose कीजिए, इस तरह का mouse है, आपका ये wire है, तो आप यहाँ पे देखते है, mouse पे, एक button, left click, right click, right click, और एक scroll करने के लिए बीच में रहता है, तो ये जो buttons रहते हैं, left click, right click, और scroll करने वाला बीच में, ये, इससे क्या फाइदा होता है, इससे फाइदा ये होता है, कि user interact कर सकता है, user कोई काम कर सकता है, screen के साथ में, या computer के साथ में, ठीक, अब mouse जो होते हैं, mouse भी different तरह के होते हैं, जैसे पहला है आपका mechanical mouse, दूसरा है आपका optical mouse, mouse जो है, पहला आप लिखिए, mechanical mouse, दूसरा है, optical mouse, ठीक है, तीसरा है आपका laser mouse, laser mouse, तो mouse जो है, ये तीन टाइप के होते हैं, पहला mechanical mouse क्या होता है, movements are related to the movement of the ball at the bottom, ये आप सब लोगों ने use किया होगा mouse को, आप देखते हैं, mouse के नीचे bottom में, जैसे आप मान लिजे, आपने कहा कि, ये कोई mouse रखा हुआ है, ये left click, right click, और ये scroll वाला बटन, नीचे आप देखेंगे, इस जगह पे, एक ball रहती है, ठीक, तो जब आप mouse pad पे या table पे mouse को move कराते हैं, तो उसके movement पे mouse का cursor move हो रहता है, तो इसलिए इसको बोलते है mechanical mouse, क्यों, क्योंकि movements are related to the movement of the ball at the bottom, clear, second है आपको optical mouse, optical mouse क्या करता है, कि optical mouse में, एक LED होता है, light emitting diode, इसके मैंने वीडियो पूरा डाला हुआ है, चैनल में बहुत अच्छी वीडियो इसकी पढ़िया, आप चाहे दोस्को रिफर कर सकते हैं, और, LED हो गया, and photo detector, photo detector, तो LED और photo detector की मदद से इस में movement को detect किया जाता है, ठीक, तीसरा क्या है आपका laser mouse, laser mouse में क्या होता है, कि it uses infrared laser diode instead of normal LED, तो laser mouse में क्या होता है, कि LED की जगे पे एक infrared laser diode यूज किया जाता है, movement को detect करने के लिए, क्यावल यह difference होता है, तो यह तीन तरह के mouse होगे, आपके mechanical mouse, optical mouse और laser mouse, तो यह दो devices हम लोगोंने discuss कर चुके, keyboard हो गया, और mouse हो गया, अच्छा mouse के advantage और disadvantage की बात कर लें हम लोग, तो advantage और best advantage, advantage क्या है mouse का, पहला तो यह है कि यह best suited है, किसलिए, for pointing objects, oblig options on the desktop computer, desktop computer पे, use करने के लिए best है, second क्या है, most familiar and easy to use pointing device, सबसे ज़्यादा familiar device है, disadvantage क्या है, disadvantage यह कि mouse को use करने के लिए, आपको एक flat surface चाहिए होता है, चाहिए आप mouse pad का use करें, चाहिए आपकी tabletop जो है, वो flat surface हो, you have to have a flat surface, to use this mouse, अगर flat surface अबलेबिल नहीं है, तो आप mouse को नहीं use कर सकते हैं, second क्या है, a mouse can't easily be used with a laptop, और a notebook, और a pemtop computer, कि mouse को आप laptop के साथ, या pemtop के साथ, ठीक है, और यहां तीसरा हो गया, आपका notebook के साथ, आप मतलब use नहीं कर सकते हैं, या या यह कहलिए use करना convenient नहीं है, तो यह इसके disadvantage है, तो यह दो तरह की input devices, हम लोगों ने आज discuss की, अभी और भी आगे joystick है, scanner है, और तमाम तरह की devices हैं, उसको हम लोग next lecture में discuss करेंगे, तो I hope कि आपको यह clear हो गया होगा, अगर आपको वीडियो content पंसत आ रहा है, तो please वीडियो को share कीजिए, like कीजिए, और अगर आपको कुछ भी पूछना है, तो please comment line में comment line करके पूछिए, और channel पे आप नए आए हैं, तो चैनल को subscribe कीजिए, Thank you.